Good morning dear students. देखिए, हमने ईवीएस के चैप्टर फर्स्ट आवर बॉडी के वर्ड मीनिंग किए थे। आज हम इसकी बुक की एक्सरसाइज करेंगे और इसको समझेंगे। ठीक है, फर्स्ट हमारा क्या है, identify the following body parts and complete their names. ठीक है, आपको कुछ जो है इनकम्प्लीट बॉडी पार्ट्स दिए हैं, हमें इन्हें क्या करना है, कंप्लीट करना है। ठीक है, के, ठीक है, डैश है, उसके बाद ई है, तो ये हमारा क्या है, नी। नी की स्पेलिंग क्या हो जाएगी, के एन डबल ई। ठीक है, ऐसे ही नेक्स्ट है हमारा, ये क्या है, हेड। ठीक है, तो H E A D head. ठीक है, ऐसे ही देखिए ये क्या है, फिट, तो F double E T feet. ठीक है, ये क्या है, आर्म, ए आर एम, क्या हो जाएगा, आर्म। ओके, नेक्स्ट क्या है हमारा, legs, L E G S legs. Next chest, this is chest, C H E S T. ठीक है, ये आपकी इनकम्प्लीट स्पेलिंग्स है जिनको आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है। ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्या है हमारा, how many do you have, write in the given space. आपको कुछ जो बॉडी पार्ट्स दिए हैं इनका क्या लिखना है कि आपके कितने होते हैं, हाउ मैनी. ठीक है, ओके, देखिए हैंड्स, हैंड्स आपके कितने हैं, टू। आइज़ कितनी होती है आपकी, टू। ईयर्स कितने होते हैं, two. Feet two, fingers ten, mouth one, nose one, legs two, head one. ठीक है, तो ये आपके बॉडी पार्ट्स हैं, हमारे कितने कितने हैं ये, हाउ मैनी, ये हमें बताना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, here is a picture of the face, write the name of each part at the right place. एक पिक्चर दे रखी है फेस की, ठीक है, इसमें एरो बना रखे हैं, आपको क्या करना है, जो बॉडी पार्ट्स है उसका उसके सामने नेम लिखना है। जैसे ये एरो है तो ये हमारा क्या हो गया, फोरहेड। ठीक है, ये क्या है हमारी आई, ये क्या है टीथ, ये हमारी क्या है टंग। ठीक है, ये क्या है हमारे चिन। ओके, ये क्या है हमारी नोज़, ये क्या है हमारे ईयर, ये क्या है आईब्रो, और ये क्या है हमारे हेयर। ठीक है, ओके, नेक्स्ट देखिए क्या है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। आपके क्वेश्चन आंसर हैं, how many legs do you have, आपकी कितनी लेग्स हैं, कितनी लेग्स होती हैं आपकी, टू लेग्स, तो लिखेंगे I have two legs. Okay, next है how many ears do you have, ears मतलब कान, आपके कितने कान हैं, आई हैव टू ईयर्स, कितने, two ears.
What is the colour of your hair? आपके हेयर, हेयर मीन्स क्या होता है? बाल। बालों का कलर कैसा होता है? My hair colour is black. मेरे बाल कैसे कलर के हैं? Black. Okay. Count and write the number of teeth in your mouth. सभी बच्चों ने क्या करना है? आप अपने माउथ में अपने टीथ काउंट करने हैं और यहाँ उसका आंसर लिखना है। ठीक है, ये आप स्वयं करेंगे। ठीक है, ओके।